कनाडा का वो ऑफिशियल पोर्टल जिस पे L M I A approved jobs available हैं फॉरेन वर्कर्स को हायर करने के लिए। लेबर मार्केट इम्पैक्ट असेसमेंट यानी कि कुछ एम्प्लॉयर्स ऐसे हैं जिन्होंने L M I A approved करवाया हुआ है अपनी कुछ वैकेंसीज के लिए कि हमें ये बंदे आउट ऑफ कनाडा से चाहिए। यहाँ पर जो लेबर की शॉर्टेज है, अभी हम देख लेते हैं कि कौन कौन सी वैकेंसीज अवेलेबल हैं। तो आप उस पर जो है वो डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं और आपको कोई भी चीज़ जो है वो पे नहीं करनी। L M I A approved का मतलब ये होता है कि उन्होंने ऑलरेडी गवर्नमेंट ऑफ कनाडा से इजाज़त ली हुई है कि हमें ये बंदे, इतने बंदे इस इस कैटेगरी के बाहर से हायर करने हैं। तो उसकी ऑफिशियल पोर्टल को मैं अभी आपके साथ शेयर करता हूँ और उस पर हम देख लेते हैं कि इन्फॉर्मेशन वहाँ लिखी हुई है कि आउट ऑफ कनाडा से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चले मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैंने गूगल को ओपन कर लिया और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ job bank Canada L M I A approved. ये लाजमी आपने पूरा वर्ड जो है वो लिखना है। उसके बाद जो पहला मेरे पास लिंक आ रहा है temporary foreign workers, temporary foreign workers, इस पर मैंने क्लिक किया। ठीक है, तो ये वेबसाइट मेरे सामने ओपन हो गई है और इसमें देखें लिखा हुआ है कि employers who want to recruit temporary foreign workers the employers have already applied L M I A, यानी कि ऑलरेडी उन्होंने इजाज़त ली हुई है कि ये बाहर से लोगों को हायर करेंगे। अब इसमें 11,000 जॉब्स यहाँ पर नज़र आ रही हैं, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ और हम इसको एक्सप्लोर करते हैं कि कौन-कौन सी जॉब्स यहाँ पर अवेलेबल हैं और किस तरह से हमें अप्लाई करना है। अप्लाई करने का तो सिंपल सा तरीका है, तो पहले क्लिक करते हैं और इसको ज़रा देखते हैं। तो ये बहुत सारी जॉब्स देखें यहाँ पर नज़र आ रही हैं। सबसे पहले तो प्रोफेसर की जॉब है, इसको हटा दें, ज़रा नीचे आ जाते हैं। हेल्पर की जॉब, कंस्ट्रक्शन की, टेक्नीशियन की, restaurant supervisor, baker, auto automobile जो अपने गाड़ियों के मैकेनिक हैं उनकी बहुत सारी जॉब्स मैंने चेक किया था, यहाँ पर अवेलेबल हैं। ये कुक की जॉब नज़र आ रही है, बम्बई मसाला रेस्टोरेंट, इसको ज़रा मैं क्लिक करता हूँ। ये सेवनटीन आवर्स पर आवर जो है, सेवनटीन डॉलर पर आवर जो है वो पे करेंगे। अच्छा, आप इसको चेक किस तरह करना है कि ये, अच्छा आपने नीचे आना है। अब ये जो रेड सा निशान आपको नज़र आ रहा है, इसका मतलब है कि ये जॉब वही अप्लाई कर सकते हैं जो ऑलरेडी कनाडा में मौजूद हैं। तो इसको हम हटा देंगे, ये हमारे काम की नहीं है क्योंकि हम वो जॉब्स चेक कर रहे हैं जो हम बाहर से अप्लाई कर सकें। तो जब ये रेड निशान आपको नज़र आ जाए तो आपने इस वाली जॉब को बैक कर देना है। ठीक है, अब हम दूसरी जॉब जो है वो ज़रा चेक करते हैं, पहले <clears throat> back आ जाते हैं। अच्छा जी, यहाँ से हम कोई और जॉब जो है वो ओपन करते हैं, बारी बारी। कारपेंटर की जॉब, ओहो इस पर भी ये निशान आ रहा है, ठीक है जी, बाहर आ गए। अब मैं यहाँ से कौन सी जी, क्लीनिंग सुपरवाइज़र की जॉब पे मैं क्लिक करता हूँ। जी, ये मिल गया हमें निशान जो मैं ढूंढ रहा था। ये देखें जो दुनिया का निशान बना हुआ है, पहले रेड कलर का टैग था, इसका मतलब है कि वो कनाडा के अंदर से ही बंदा हायर करेंगे। इसमें जब ये निशान होगा दुनिया का, इसमें देखें वर्ल्ड का निशान, अदर कैंडिडेट्स विद और without a valid Canadian permit यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि इस पे आप बाहर से बैठे हुए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं how to apply पे क्लिक करूँगा तो मुझे वो दिखा देगा कि आपने कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पे देखें लिखा हुआ है this employer already applied labour L M I A to hire a foreign worker.
क्योंकि शॉर्टेज है और बाहर से हायर करने के लिए उन्होंने ऑलरेडी इजाज़त ले ली है इस एम्प्लॉयर ने गवर्नमेंट से। ये सर्टिफाइड है, अप्रूव्ड है, तो यानी कि इस पे आप अप्लाई करेंगे और अगर ये सिलेक्शन ये आपकी कर लेता है तो आपको आ, हर चीज़ इसने पे करनी है, वीज़ा वगैरह सब कुछ, फीस वगैरह, और आप डायरेक्ट आ सकते हैं। How to apply पे क्लिक किया, सिंपल एक ईमेल नज़र आ रहा है मुझे और एक इनका एड्रेस नज़र आ रहा है। या तो मैं बाय पोस्ट सीवी जो है इन्वेलप में डाल के इनको कोरियर करवा दूं या मैं इस ईमेल पे अप्लाई कर दूं। सिंपल क्लीनिंग सुपरवाइज़र का आप वो लगाएं और इसकी सैलरी भी बड़ी अच्छी है, अट्ठाईस डॉलर पर आवर ये पे कर रहे हैं। तो आपके पास एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस से ऐड कर दें, सीवी ऐड करें, कवर लेटर अच्छा सा लिखें और इस ईमेल पे आप अप्लाई कर दें या इनको बाय पोस्ट सेंड कर दें। Thank you.